हेलो फ्रेंड्स, हम सीख रहे हैं Alfred Lord Tennyson और Tennyson की बायोग्राफी हम डिस्कस कर चुके हैं और फ्रेंड्स Tennyson के जो इम्पोर्टेंट वर्क्स हैं उनको हम आगे बढ़ाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, एक एक पॉइंट बड़े ध्यान से समझते चलिएगा। देखिए, बात कर लें हम ईयर 1850 की, क्योंकि 1850 से पहले तो हम डिस्कस कर चुके थे। और 1850 की बात करें तो ये वो ईयर था जिसमें उनकी एक लॉन्ग इलेजाइक पोएम आई थी और उसका टाइटल था in memoriam. In memoriam published. Clear friends? Inspired by his friend Arthur Hallam's death. Inspired by his friend Arthur Hallam's death. और फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन पता नहीं कितनी बार पूछा गया है कि जो इन मेमोरियम है वो किसकी डेथ पे लिखी गई है, वो इलेजी है, उसमें किसकी डेथ का जिक्र है, आ, कौन सा व्यक्ति था जो मर गया और उससे इंस्पायर्ड होके ऑथर ने इन मेमोरियम लिखी। पता नहीं कितनी बार क्वेश्चन आया है फ्रेंड्स। और ये वो ईयर था 1850 जो उनकी लाइफ में एक टर्निंग पॉइंट था। मीन्स वो पोएट लॉरेट बन गए in the year 1850 after the death of William Wordsworth. He appointed the poet laureate. Clear friends? तो पोएट लॉरेट बन गए और किसकी डेथ के बाद? After the death of William Wordsworth. क्योंकि वर्ड्सवर्थ की जो डेथ है वो 1850 में हो गई थी। और एक्चुअल में फ्रेंड्स, यहाँ जो विलियम वर्ड्सवर्थ की डेथ पर ये पोएट लॉरेट तो बन गए, लेकिन विलियम वर्ड्सवर्थ की डेथ के बाद ये जो टाइटल ऑफर किया था ये सैमुअल रोजर्स को ऑफर किया गया था।
और सैमुअल रोजर्स के रिफ्यूज़ल के बाद Alfred Lord Tennyson लॉरेट हो गए। और फ्रेंड्स इसी ईयर में उनकी जो लॉन्ग अवेटेड मैरिज थी वो हो गई, यानी 1850 में ही मैरिड टू एमिली सेलवुड। बात क्लियर फ्रेंड्स? Tennyson और एमिली ने आफ्टर मैरिज एक टूर किया और वो किया इटली एंड फ्रांस का। Tennyson and Emily had a tour to Italy and France. बात क्लियर फ्रेंड्स? यानी इटली और फ्रांस का टूर किया। और देयर फर्स्ट चाइल्ड, इसके बाद उनका जो बच्चा था, यानी अ सन हेलम, बेटा था, बेटे का नाम था हेलम, और उसने उनकी बायोग्राफी लिखी, यानी Alfred Lord Tennyson की जो बायोग्राफी लिखी वो उनके बेटे ने लिखी जिसका नाम था हेलम, और वो पैदा हुआ फ्रेंड्स 1852 में। His son Hallam was born and he wrote his father's biography. Clear friends, बात समझ में आ रही है, एक एक पॉइंट क्लियर हो रहा है। तो चलिए नोट करते हैं या स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप, फिर आगे बढ़ते हैं। He bought a house at Farringford. Farringford में एक घर खरीदा और जहां एक बड़ी फेमस पोएम जो मॉड है वो उसी घर में रहते हुए लिखी गई थी। He bought a house at Farringford. Farringford where Maud was written. Clear friends? और जो मॉड है वो पब्लिश हुई 1855 में, 1855 में। और क्या है, it's a tragic love story, एक ट्रेजिक लव स्टोरी ये मॉड कही जाती है।
Maud. इनकी जो फेमस पोएम है उसमें फ्रेंड्स मॉड का नाम लिया जाता है। 1855 में पब्लिश और it's a tragic love story. Clear friends, चलिए आगे बढ़ते हैं। उनका एक मेजर ईपिक रहा है और जो ईपिक रहा है वो क्या रहा है friends, the Idylls of the King, I sorry Idylls of the King, Idylls of the King के नाम से उनका एक ईपिक रहा है। और जब वो फेरिंगफोर्ड में रह रहे थे तो फेरिंगफोर्ड में रहते हुए उसका भी एक मेजर पोर्शन उन्होंने लिखा। A major portion of the epic, और क्या था epic? Idylls of the King was written at Farringford, was also written at Farringford. बात क्लियर फ्रेंड्स? तो फेरिंगफोर्ड में रहते हुए दो काम हुए, नया घर था फेरिंगफोर्ड, वहाँ मॉड लिखी और मॉड के साथ साथ जो आइडल्स ऑफ द किंग हैं उनका भी इम्पॉर्टेंट पोर्शन वहाँ इन्होंने लिखा। इसके बाद इन द ईयर 1869, 1869 में ही shifted to his new house, एक नए घर में वो शिफ्ट हो गए और वो घर था फ्रेंड्स एल्डवर्थ में। क्लियर फ्रेंड्स? किस ईयर? इन 1869। बात clear friends? He shifted to his new house, और उस न्यू हाउस वो कहाँ था? एट एल्डवर्थ, एल्डवर्थ पे। क्लियर? और एल्डवर्थ कहाँ पड़ता है फ्रेंड्स? इन सरे, जो सरे काउंटी है, सरे में एल्डवर्थ वो पड़ता है। और इसी घर में वो फ्रेंड्स जब तक उनकी डेथ हुई तब तक वो इसी घर में रहे। चलिए इस पॉइंट को आगे बढ़ा देते हैं। And lived there till his death. Clear friends? तो चलिए नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं।
फ्रेंड्स, इसके बाद इन द ईयर 1870, 1870 में a collection the Holy Grail and other poems published in 1870, 1870। क्या था कलेक्शन का नाम? A collection the Holy Grail and other poems. The collection the Holy Grail and other poems published. बात क्लियर फ्रेंड्स? 1870 में ये कलेक्शन पब्लिश हुआ और इसी दौरान इनको एक टाइटल भी दिया गया और टाइटल दिया गया था इनको फ्रेंड्स बैरन का। तो बैरन का जो टाइटल था उसको इन्होंने डिक्लाइन कर दिया। वो दो बार इन्होंने डिक्लाइन किया, means he declined the offer of baron, baronetcy. Clear friends? और ये कब किया इन्होंने? ये किया 1865 में पहली बार और 1868 में दूसरी बार। 1865 एंड 1868 में। क्लियर? और 1883 में, 1883 में उनको एक टाइटल दिया गया और वो दिया गया पियरेज का, तो उसको इन्होंने एक्सेप्ट कर लिया। He accepted the title peerage. Clear friends? Poet की डेथ हो जाती है इन द ईयर 1892, 1892 में पोएट मर जाते हैं। और ये जो डेथ हुई फ्रेंड्स, ये, अ, अबाउट सिक्स्थ अक्टूबर की डेट मुझे ध्यान आ रही है, द पोएट डाइड। तो डेट तो पर्टिकुलर डोंट माइंड, हमें जो ईयर को फोकस करना है, डेट रेयरली कभी पूछी जाती हो, वो वर्ड्सवर्थ या शेक्सपियर की आती है, इसके अलावा और किसी की डेट नहीं पूछी जाती। और डेथ हुई friends at Surrey England, at Surrey England. Clear friends? जो मॉर्टल्स थे ऑथर के वो बेरीड किए गए at Westminster Abbey. His mortals were buried at वेस्टमिंस्टर एबे, और वहीं पोएट्स कॉर्नर है फ्रेंड्स वेस्टमिंस्टर एबे में, तो ज़्यादातर जो ऑथर्स रहे हैं वो वहीं पे बैरीड किए जाते हैं। इनकी लास्ट पोएम की बात करें तो लास्ट पोएम थी इनकी क्रॉसिंग द बार। चलिए यहाँ लिख देता हूँ, क्रॉसिंग द बार। और फ्रेंड्स इनका जो एपिटफ है, ठीक, वो इसी क्रॉसिंग द बार से लिया गया है। और एपिटफ क्या है इनका? I hope to see my pilot face to face, I hope to see my pilot face to face, कि मेरी इच्छा है कि मैं अपने पायलट को यानी ईश्वर को मैं कैसे देखूं, मैं उसको फेस टू फेस देखना चाहता हूं, मैं फेस टू फेस मिलना चाहता हूं। When I have crossed the bar, crossed the bar. Clear friends? और ये क्रॉस्ड है, क्रॉस्ड को यहाँ ऑथर ने क्रॉस्ड लिखा है, क्रॉस्ड द बार। तो मेरी इच्छा है कि जब मैं इस बार को पार कर जाऊं, मीन्स इस भवसागर को पार कर जाऊं, इस दिन दुनिया को पार कर जाऊं, तो मैं अपने पायलट से फेस टू फेस मिलना चाहता हूं। बात क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स Tennyson की बायोग्राफी को डिस्कस करने के बाद अब हम Tennyson के जो वर्क्स हैं उनको हम पॉइंट वाइज डिस्कस कर लेते हैं। क्लियर फ्रेंड्स? तो सबसे पहले अगर इनके जो किसी पोएटिक वॉल्यूम की बात करते हैं तो वो आता है poems by two brothers. Just a minute friends, biography को इसको रफ कर देते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। Tennyson's वर्क, तो वर्क्स में सबसे फर्स्ट जो वर्क्स है, फर्स्ट पब्लिश जो वर्क्स है इनका, वो टाइटल था पोएम्स बाय टू ब्रदर्स, यानी दो भाइयों के द्वारा पोएम। तो ये जो वर्क है फ्रेंड्स, ये पोएम्स बाय टू ब्रदर्स, ये पब्लिश हुआ था इन ईयर 1827, यानी 1827 को, और ये फर्स्ट पोएटिक वॉल्यूम था Tennyson का।
First poetic volume of Tennyson. बात क्लियर फ्रेंड्स? एक्चुअली इसमें जो पोएम्स थी वो टू ब्रदर्स की नहीं थी, वो एक्चुअल में थ्री ब्रदर्स थे, उनकी पोएम्स थी। और वो थ्री ब्रदर्स कौन-कौन से थे? वो थे अल्फ्रेड, चार्ल्स एंड फ्रेडरिक। ये तीनों ही भाई थे, रियल ब्रदर थे, तीनों की ये पोएम्स थी। Contained the poems by three brothers, contained poems by the three brothers. और कौन-कौन से थे फ्रेंड्स? एक तो था अल्फ्रेड यानी Alfred Lord Tennyson, दूसरा था चार्ल्स और तीसरा था फ्रेडरिक। तीनों भाइयों की पोएम कलेक्टिवली जो टाइटल दिया पोएम्स बाय टू ब्रदर्स के नाम से दिया। और इस, इन पोएम्स पे जो इफेक्ट दिखाई देता है वो दिखाई देता है फ्रेंड्स लॉर्ड बायरोन का इफेक्ट दिखाई दिया, थॉमस मूर का और सर वाल्टर स्कॉट का जो प्रभाव है वो इन, अ, ऑथर्स पे जो नए बच्चे थे इन पर दिखाई दिया। Poems have the impact of Scott, Sir Walter Scott और सर थॉमस मूर और इसी के साथ साथ Lord Byron, M double O R E Moore. Clear friends? और इसमें, इस वॉल्यूम में अगर चीफ पोएम्स की बात करें तो उसमें नाम लिया जाता है on sublimity and mid, midnight. The chief poems in the volume are on sublimity and midnight. बात क्लियर? तो ये जो फर्स्ट पोएटिक वॉल्यूम था ऑथर का, इससे मेन मेन बातें हमने निकाल के, अ, दी आपको, और ये इस, अ, इससे आपकी जो समझ है पोएम्स इस वॉल्यूम के लेके वो आपको बढ़ गई है। क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए हम फिर नोट करते हैं, आगे बढ़ते हैं। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट जो इनकी फेमस पोएम थी, जो फेमस पोएटिक वॉल्यूम था, वो था Timbuktu and other poems.
और टिम्बकटू फ्रेंड्स बड़ी फेमस पोएम रही है जिसको चांसलर मेडल भी मिला था। टिम्बकटू एंड अदर पोएम्स, ये सेकंड इनका पब्लिक, अ, पब्लिश्ड वॉल्यूम था और जो पब्लिश हुआ फ्रेंड्स इन द ईयर 1829 को। और रिटन एट कैम्ब्रिज, जब ये कैम्ब्रिज में पढ़ रहे थे तब ये पोएम जो है वो लिखी गई थी, रिटन एट कैम्ब्रिज। और टिम्बकटू एक्चुअल में इनका एक एक्सटेंडेड वर्जन था जो इन्होंने पहली पोएम लिखी थी जिसका टाइटल था आर्मेगेडॉन। तो आर्मेगेडॉन का एक्सटेंडेड वर्जन जो था वो टिम्बकटू के नाम से पब्लिश हुआ। Was an extended version of his earlier poem. Clear friends? और टाइटल था उसका Armageddon. Clear? Won the Chancellor Medal at Cambridge. Cambridge में ही चांसलर मेडल इस पोएम को मिल गया था। और फ्रेंड्स ये क्वेश्चन आया भी है कि कब उनको चांसलर मेडल मिला, किस पोएम पे उनको चांसलर मेडल मिला। क्लियर फ्रेंड्स? और सब्जेक्ट अगर हम बात करें इस पोएम की थीम की, तो टिम्बकटू का जो सब्जेक्ट है वो murder of AG Laing in 1826। Subject of the poem murder of AG Laing. AG Laing के मर्डर जो है वो इसकी थीम है। और कब था वो? इन 1826। क्लियर फ्रेंड्स? इसके बाद एक नेक्स्ट पोएटिक वॉल्यूम आया इनका और वो था poems chiefly lyrical. Just a minute, third poems chiefly lyrical. और ये जो वर्क आया ये आया फ्रेंड्स 1830 में, यानी 1830 में पोएम चीफली लिरिकल पब्लिश हुआ था। और इन पोएम्स में, इस पोएटिक वॉल्यूम में फ्रेंड्स मैरियाना, इजाबेल जैसी जो पोएम थी वो इसमें, अ, पब्लिश हुई थी। क्लियर फ्रेंड्स, कंटेंट मैरियाना बड़ी फेमस पोएम रही है मैरियाना, अ, इजाबेल, और इजाबेल के साथ साथ फ्रेंड्स यहाँ आई थी द मरमैन और द मरमेड, द मरमैन और the mermaid, M A I D mermaid. और मरमैन की स्पेलिंग शायद एम ए एन, ध्यान दे ले, देख लेना फ्रेंड्स इसकी क्या है, मरमैन, मरमैन, द मरमेड और ode to memory, clear friends, etcetera. और इसमें ये जो पोएम रही है मैरियाना, इस पोएम पे जो इफेक्ट रहा है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स किसका प्रभाव देखा जाता है, इस पे देखा जाता है, अ, जॉन कीट्स का प्रभाव। क्लियर, यानी मैरियाना एक पॉइंट और बन जाता है, influenced by John Keats. Clear friends, तो चलिए नोट करते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स इन द ईयर 1832 यानी 1832 की बात करें तो 1832 में एक दूसरा इनका पोएटिक वॉल्यूम पब्लिश हुआ और जिसको टाइटल दिया गया पोएम्स 1832। क्लियर फ्रेंड्स, और ये जो पोएटिक वॉल्यूम था इस वॉल्यूम में 30 पोएम्स थी, कंटेंट 30 पोएम्स। और उन 30 पोएम्स में जो इंपॉर्टेंट पोएम थी उसमें नाम लिया जाता है the lady of Shalott, Mariana in the east. कौन कौन सी थी friends? The lady of Shalott, the lady of Shalott, Mariana in the in the south, वो ईस्ट नहीं है फ्रेंड्स, साउथ के नाम से है। एक मैरियाना है जो पहले पब्लिश हो गई थी, इसके बाद मैरियाना इन द साउथ, और Fatima, Oenone, the May Queen, क्लियर? तो कौन-कौन सी थी? Lady of Shalott, Mariana in the South, Fatima, Oenone, the May Queen, और एक बड़ी फेमस पोएम और रही है इसी, अ, वॉल्यूम में, और उसका टाइटल था द लोटस ईटर्स। और बड़ी प्यारी पोएम है फ्रेंड्स, पढ़ी होगी आपने, एमए में लगी हुई थी, एमए प्रीवियस में। और द पैलेस ऑफ आर्ट। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पोएम्स थी जो इस पोएटिक वॉल्यूम में आई। और फ्रेंड्स जो ओइनोन है, ये जो पोएम मानी जाती है, इसको माना जाता है Tennyson's first idyll, Tennyson's first idyll. Clear friends? और इस वॉल्यूम की अगर बात करें तो इस पे जो इफेक्ट दिखाई देता है, जो इन्फ्लुएंस दिखाई देता है, वो शैली, बोकेसियो और बेकन का इन्फ्लुएंस इन पोएम्स पे दिखाई देता है। The influence of Shelley, Boccaccio and Bacon can be seen on the poems. यानी इन इस वॉल्यूम पे कंप्लीट पे ही ये, अ, शैली, बोकेसियो और बेकन का प्रभाव दिखाई देता है। और फ्रेंड्स 1832, 1832 के बाद लगभग 10 साल तक, यानी 1832 से लेके 1842 तक ऑथर का जो पीरियड था बिल्कुल एक साइलेंट मोड में चले गए, और जिसको कहा जाता है अ पीरियड ऑफ साइलेंस, क्योंकि इसमें कोई भी आउटपुट नहीं आया, ऑथर ने कुछ नहीं लिखा, नो पोएटिक आउटपुट। और इसके पीछे दो कारण माने जाते हैं। एक तो माना जाता है फर्स्ट रीज़न कि death of Arthur Hallam in 1833, Arthur Hallam और क्लोज फ्रेंड थे, डिस्कस हम पहले कर चुके हैं आर्थर हैलम कौन थे, क्या था और वो कब थी, 1833 में। तो शायद एक कारण तो ये था कि जिस कारण इन्होंने कुछ नहीं लिखा, 10 साल तक का एक पीरियड है, वो पीरियड ऑफ साइलेंस के नाम से जाना जाता है।
इसके बाद फ्रेंड्स बात करें तो एक मेंटल शॉक था इनको, और वो मेंटल शॉक क्या था, ये जो पोएम 32 है इस पे जो क्रिटिकल अटैक हुआ था, इस वॉल्यूम पे बहुत क्रिटिकल अटैक हुआ और शायद उससे एक मेंटल शॉक लगा जिसके कारण 10 इयर्स कोई इनका लिटरेरी आउटपुट नहीं आया। क्लियर? तो दो रीज़न हैं ये इस साइलेंस पीरियड ऑफ साइलेंस के पीछे माने जाते हैं। क्लियर? तो फर्स्ट तो लिख दिया मैंने डेथ ऑफ आर्थर हेलम, और सेकंड है क्या है friends, a mental shock due to the critical attack on poem 1832। Clear? Short में फ्रेंड्स ये बात मैंने यहाँ लिख दी। तो पोइटिक वॉल्यूम हम डिस्कस करते आ रहे हैं, बायोग्राफी हमने डिस्कस कर ली फ्रेंड्स, लेक्चर आज के लिए काफ़ी हो गया। बाकी जो पोइटिक वॉल्यूम्स हैं या बाकी जो इंपॉर्टेंट पोएम्स हैं जो एग्जाम में अक्सर पूछी जाती हैं उनको हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, चैनल पर पहली बार आए हैं, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स को शेयर करना ना भूलें ताकि क्वालिटी मटेरियल सबको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल सके। Now thanks for watching this video.